Hello students, welcome to my channel. हमने लास्ट क्लास के अंदर थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देखा था chemoselectivity का। अब हम गाइडलाइंस पढ़ने वाले हैं, ठीक है। देखिए गाइडलाइन 1 के अंदर क्या है, with two functional group of unequal reactivity the more reactive can always be made to react alone. ठीक है, अगर आपके सामने दो फंक्शनल ग्रुप्स आ जाएं किसी कंपाउंड के अंदर तो उनमें से जो मोर रिएक्टिव होता है ऑब्वियसली वही रिएक्ट करता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर तो कोई ज्यादा प्रॉब्लम है नहीं, क्योंकि हम जानते हैं कि जो मोर रिएक्टिव होगा वही जो है वो रिएक्ट करेगा हमेशा, ये तो फिक्स है। चलिए यहाँ पे एक एग्जाम्पल देखते हैं कि ये कंपाउंड है आपके सामने जिसका हम लोग क्या करने वाले हैं, disconnection करेंगे। जो हमारा ये गाइडलाइन 1 है उससे इसका कनेक्शन है, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, मिथाइकीन एनेस्थेटिक है ये। इस कंपाउंड का synthesis किसके थ्रू हम करते हैं, इस कंपाउंड के थ्रू करते हैं, ठीक है। तो इसका तो हमारे अभी है नहीं, क्योंकि हम जानते हैं अभी हम लास्ट क्लास के अंदर वन ग्रुप CX disconnection कर कर आए हैं, तो इस कंपाउंड को देखकर आप पहचान सकते हैं कि यहाँ पर एस्टर ग्रुप है, तो ऑब्वियसली यही डिस्कनेक्ट होगा, ठीक है, ओके। अब जब ये डिस्कनेक्ट होगा तो यहाँ पर नेगेटिव तो H आ जाएगा यहाँ पर, तो ये जो स्टार्टिंग मटेरियल बनेगा अभी हम इसको डिस्कस नहीं कर रहे हैं। अभी हमारे लिए जो ये गाइडलाइन 1 है उसके अकॉर्डिंग हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये स्टार्टिंग मटेरियल। तो यहाँ पर O minus, यहाँ पर प्लस, तो जहां प्लस आएगा वहां पर हम क्या लगा दें, OH लगा दें, क्योंकि जो एस्टर बना होगा यहाँ पर H लगाएंगे तो अल्कोहल बन जाएगा, और ऑब्वियसली यहाँ पर एसिड होगा तो एसिड और अल्कोहल की रिएक्शन से ही एस्टर का फॉर्मेशन हुआ होगा, ठीक है। तो हम लोग यहाँ से जब बॉन्ड को डिस्कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पर ये COOH group के अंदर हमने कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। अब देखिए ये जो हमारा कंपाउंड है इसी को हमें एनालिसिस करना है कि अगर हम इस कंपाउंड को देखते हैं तो COOH है और ये ईथर ग्रुप है, तो जो ईथर है इसी का क्या हुआ है, यहाँ पर H होगा मतलब अल्कोहल होगा, जिसका क्या हुआ है, एल्काइलेशन हुआ है। तो एल्काइलेशन जो हुआ है तो हम यहाँ से इस बॉन्ड को डिस्कनेक्ट अगर करते हैं तो हम ये सोच सकते हैं कि यहाँ पर OH ग्रुप होगा जिसका क्या हुआ है, एल्काइलेशन हुआ है, ठीक है। तो हमारा स्टार्टिंग मटेरियल हमें क्या मिल गया है, ये कंपाउंड मिल गया है थर्ड नंबर का एज अ स्टार्टिंग मटेरियल। अब आपको यहाँ पर ये देखना है जब ये रिएक्शन होगी तो रिएक्शन होने के टाइम पर आपके सामने OH और COOH होगा और एक ये एल्काइल हैलाइड, यहाँ पे Y हम लोग कोई भी हैलाइड ले सकते हैं। जब ये synthesis हुआ है तो आयोडीन लिया था, लेकिन अभी एक बार के लिए मेरी बात सुनिए आप कि ये जो कंपाउंड है इसकी रिएक्शन इसके साथ होनी है, तो हम यहाँ पर कुछ ना कुछ बेस लेंगे, ठीक है, जिसके अंदर जो बेस लिया जाएगा उसकी पीएच होगी 10 से ज्यादा।
एल्कलाइन मीडियम लिया जाएगा, जो पीएच होगी वो 10 से ज्यादा होगी, तो उस कंडीशन के अंदर तो यहां से भी H निकल जाएगा और यहां से भी H निकल जाएगा, तो ये दोनों किसके अंदर कन्वर्ट हो जाएंगे, नेगेटिव साइन। मतलब ये तो कन्वर्ट हो गया कार्बोक्सिलेट के अंदर, ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, कार्बोक्सिलेट के अंदर, और ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, फिनोलेट के अंदर। देखिए ये जो बना है, अगर हम इसकी बात करते हैं तो आप लोगों को पता है कि ये O negative जो है ये मोर रिएक्टिव साइट है कंपैरेटिवली इसके, क्योंकि यहाँ क्या बना है, कार्बोक्सिलेट आयन बना है, जो कि इसके अंदर अगर हम इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाते हैं तो इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनती हैं। अगर आप लोगों को थोड़ा सा जीओसी याद हो तो ये तो बहुत ज्यादा स्टेबल हो गया, और जो ज्यादा स्टेबल होता है उसकी रिएक्टिविटी कम होती है। तो अगर हम कंपेयर करें तो ये क्या है, मोर स्टेबल है, तो क्या होगा, लेस रिएक्टिव होगा। ठीक है, ये दोनों पॉइंट्स आपके माइंड में होने चाहिए। अब इसके लिए बात करें तो ये अगर लेस रिएक्टिव है तो ये क्या होगा, मोर रिएक्टिव होगा। ठीक है, ये मोर रिएक्टिव हो जाएगा, एज अ न्यूक्लियोफाइल ये बिहेव करता है। तो एल्काइलेशन जब होगा तो जो मोर रिएक्टिव साइट होगी उसी के ऊपर एल्काइलेशन होगा। तो ये एज अ न्यूक्लियोफाइल बिहेव करेगा, इस कार्बन के ऊपर अटैक करेगा, यहाँ से ये वाई निकलेगा और इसका एल्काइलेशन हो जाएगा। तो जो हमारा फर्स्ट नंबर का कंपाउंड मैंने यहाँ पर बनाया था वो बन जाएगा। तो अब हम इसका देख लेते हैं synthesis. देखिए जो हमारा स्टार्टिंग मटेरियल बना था उसमें ये हाइड्रोक्सी एसिड बना था। ये क्या है, हाइड्रोक्सी एसिड है, क्योंकि इसके अंदर हाइड्रोक्सी ग्रुप भी है और COOH group भी है। ठीक है, अब इसके अंदर हमने क्या लिया है, बेसिक मीडियम लिया है। एल्कली मीडियम लेते हैं और इसकी जो पीएच होती है वो 10 से भी ज्यादा होती है। इस कंडीशन में अगर हमने एल्कलाइन मीडियम लिया है तो उसमें तो COOH भी अपना H निकाल देगा और OH भी अपना H को निकाल देगा। तो यहाँ पर ये कार्बोक्सिलेट और ये फिनोलेट, क्या बन गया यहाँ पर, ये carboxylate and this is phenolate. अब बात आती है कि फिनोलेट और कार्बोक्सिलेट में से कौन मोर रिएक्टिव है। जो मोर रिएक्टिव होगा वही यहाँ पर इस कार्बन के ऊपर एज अ न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा और SN2 reaction होगी, जिसके थ्रू कि जो फिनोलेट होता है ये मोर रिएक्टिव होता है। क्यों रिएक्टिव होता है ये? क्योंकि अगर हम इसको कार्बोक्सिलेट से कंपेयर करें तो कार्बोक्सिलेट आयन जो है नेगेटिव चार्ज वो मोर स्टेबल है। जो मोर स्टेबल होता है वो लेस रिएक्टिव होता है। तो हम कंपेयर कर रहे हैं इन दोनों को, तो इन दोनों में से ये मोर स्टेबल है तो ऑब्वियसली ये जो है लेस स्टेबल होगा तो मोर रिएक्टिव साइट होगी, तो मोर रिएक्टिव होगा, ये यहाँ पर अटैक करेगा इस कार्बन के ऊपर। हमने यहाँ पर आयोडीन लिया है। आयोडीन जो होता है इसका साइज बड़ा होता है। आयोडीन का साइज बड़ा होने की वजह से कार्बन के साथ में ओवरलैपिंग अच्छे से नहीं होती, जिस वजह से इजीली बॉन्ड ब्रेक हो जाता है। तो इसको हम क्या कह सकते हैं, आयोडीन क्या है, एक अच्छा लिविंग ग्रुप है, गुड लिविंग ग्रुप है।
तो ये पर SN2 के थ्रू हो रही है और ये जो कार्बन है ये कैसा है आप लोग देख सकते हैं, ये सेकेंडरी कार्बन है। 1 डिग्री में तो ठीक SN2 हो जाती है और SN1 जो है वो 3 डिग्री में हो जाती है, लेकिन अगर कोई सेकेंडरी कार्बन है तो उसके ऊपर जब रिएक्शन होगी तो हमें ये ध्यान देना होगा कि हम किस तरीके का लिविंग ग्रुप उसके ऊपर ले रहे हैं। तो लिविंग ग्रुप अगर अच्छा होगा तो इजीली ये इसके ऊपर अटैक कर पाएगा और ये बाहर निकल जाएगा। तो यहाँ पर टारगेट मॉलिक्यूल हमारा फॉर्मेशन हो जाएगा, ये ग्रुप यहाँ पर लग जाएगा, तो आपका जो है कंपाउंड वो क्या बन जाएगा, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ये हमारा टारगेट मॉलिक्यूल जिसका फॉर्मेशन हो जाएगा। ठीक है, तो ये था गाइडलाइन 1 जो कि मैंने आप लोगों को समझाई है कि अगर इस तरीके से दो ग्रुप्स आते हैं और उनकी रिलेटिव रिएक्टिविटी में डिफरेंस होता है तो उनमें से जो मोर रिएक्टिव होता है वही रिएक्ट करता है सबसे पहले। ठीक है, गाइडलाइन 1 के अंदर एक और एग्जाम्पल है पैरासिटामोल। सभी जानते हैं पैरासिटामोल को तो, है ना। तो पैरासिटामोल जो होता है उसमें क्या होता है कि ये आपके सामने पैरा अमीनो फिनॉल है जिसका हम क्या करा देते हैं, एसिटाइलेशन करा देते हैं। तो जो एसिटाइलेशन होता है उसके बाद में जो ये कंपाउंड बनता है इसी को हम क्या कहते हैं, पैरासिटामोल कहते हैं। तो पैरासिटामोल के अंदर जो कंपाउंड है वो ये वाला है। तो अब हम बात करें कि इसका एनालिसिस हम कर रहे हैं तो इसका क्या हुआ है, एसिटाइलेशन हुआ है। तो यहाँ से ये बॉन्ड क्या होगा, ब्रेक होगा, क्योंकि यहाँ पे एसिटाइलेशन हुआ है। कार्बन और नाइट्रोजन के बीच का बॉन्ड ब्रेक होगा क्योंकि हम वन ग्रुप CX disconnection पढ़कर आए हैं। ठीक है, अब हम क्या करें, इसको देखें तो यहाँ पे NH2 group तो बेंजीन पे आ नहीं सकता, इसको हम डिस्कनेक्ट करेंगे नहीं, तो इसका हम क्या कर दें, FGI functional group inter conversion कर देते हैं, जिससे ये NO2 में कन्वर्ट हो जाएगा और NO2 तो हम लेकर आ सकते हैं, ये हम लास्ट क्लासेस के अंदर बहुत डिटेल में बात कर चुके हैं। ठीक है, तो नाइट्रेशन यहाँ हम इजीली कर सकते हैं क्योंकि ये ग्रुप क्या होता है, ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग होता है, तो पैरा के ऊपर ये आ जाएगा, ऑर्थो के ऊपर भी आएगा, लेकिन हम उसमें से पैरा वाला जो कंपाउंड है उसको हम इसमें से आइसोलेट करेंगे। ठीक है, तो जो पैरा वाला कंपाउंड होगा उसी से हम क्या बनाएंगे, पैरा अमीनो फिनॉल बनाएंगे और उसका हम फिर एसिटाइलेशन करेंगे। तो अब हम इसका synthesis देख लेते हैं कि यहाँ पर जो गाइडलाइन 1 है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर जब एसिटाइलेशन का इश्यू आया तो किस पे रिएक्शन हुई, NH2 के ऊपर, क्योंकि ये मोर रिएक्टिव साइड थी। तो synthesis देखते हैं इसका, किससे स्टार्ट किया इसका synthesis, फिनॉल से। जो पैरासिटामोल का synthesis होता है उसमें हमारा स्टार्टिंग मटेरियल हमें क्या मिला, फिनॉल मिला। हमने फिनॉल से स्टार्ट किया। जब हम फिनॉल का क्या करेंगे, नाइट्रेशन, तो हम क्या लेते हैं यहाँ पर HNO3 ले लेते हैं। ठीक है, तो क्या बनता है आपका, यहाँ पर पैरा के ऊपर आपको मिल जाता है NO2 group. ठीक है, अब जो ये NO2 group मिला है इसका हम क्या कर लें, रिडक्शन कर लें। और रिडक्शन के लिए तो मैं आपको बता चुकी हूँ पैलेडियम कार्बन हम ले सकते हैं, इसके अलावा हम और क्या ले सकते हैं, मैंने आपको बताया था टिन और कंसंट्रेटेड HCl भी हम इसमें ले सकते हैं। ओके, कार्बन के साथ में हम और क्या लेते हैं, इसमें H2 भी लेते हैं। ठीक है, ये हो गया आपका। अब इसका क्या हो जाएगा, रिडक्शन हो जाएगा, OH NH2। उसके बाद में अब इसका क्या करें हम, एसिटाइलेशन। एसिटाइलेशन जब होगा तो यहाँ पर ज्यादा प्रॉब्लम है नहीं, क्योंकि OH और NH2 में से जो मोर रिएक्टिव साइट होगी एसिटाइलेशन के लिए वो क्या होगी, NH2। क्यों होगी, जरा अपना सोचिए। वो इसलिए होती है क्योंकि जो N nitrogen और ऑक्सीजन में से इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी है वो ज्यादा किसकी होती है, ऑक्सीजन की। तो ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है तो वो कंपैरेटिवली इतना इजीली अपने इलेक्ट्रॉन्स नहीं देगा। तो नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है तो वो इजीली अपना इलेक्ट्रॉन दे देता है। तो हम जब दो को कंपेयर करते हैं तो जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होती है वो इजीली अपने इलेक्ट्रॉन्स दे देता है, तो वो रिएक्टिव साइट हो जाएगी। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो रिएक्शन होने वाली है वो मैंने अभी आपको बताई थी लास्ट क्लास में, CH3 CO O CO CH3 है, ये न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव करेगा, ये इस कार्बन के ऊपर और ये यहाँ से बाहर निकल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एसिटाइलेशन हो जाएगा, जो हम चाहते थे वो बन जाएगा OH NH CO CH3। ठीक है, तो इस तरीके से जो ये हमारा पैरासीटामोल तैयार हो जाएगा। ओके, ये हो गया आपका टारगेट मॉलिक्यूल। तो गाइडलाइन 1 के अंदर दो एग्जांपल्स देखे, होप सो आपको दोनों क्लियर हो गए होंगे। नेक्स्ट गाइडलाइन देखिए। देखिए सेकंड गाइडलाइन के अंदर क्या है, when one functional group can react twice, the starting material and first product will compete for reagent। ठीक है, क्या है इसके अंदर, क्या पढ़ा ये है कि एक फंक्शनल ग्रुप जो है वो दो बार रिएक्ट करता है। एक बार स्टार्टिंग मटेरियल की तरह बिहेव करा तो प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हुआ, अब प्रोडक्ट जो है फिर से रिएक्शन करे तो जो रिएजेंट है वो पहले तो स्टार्टिंग मटेरियल के साथ में रिएक्शन कर ही रहा था, लेकिन अब जो प्रोडक्ट बना है वो भी कॉम्पिटिटर की तरह आ गया, अब वो भी रिएजेंट के साथ में रिएक्शन करना चाहता है। तो फिर यहाँ पर क्या होता है, प्रॉब्लम क्रिएट हो गई chemoselectivity की। ठीक है ना, तो अगर हम चाहते हैं कि ये रिएक्शन जो है वो सक्सेसफुल हो जाए तो एक फेज तो इसका ये है कि जो बनने वाला प्रोडक्ट है, जो फर्स्ट प्रोडक्ट बनता है वो लेस रिएक्टिव हो। आप लोग इसको पढ़ लीजिए, the reaction will be successful, successful होती है रिएक्शन केवल तब Only if the first product is less reactive than the starting material. अगर स्टार्टिंग मटेरियल के कंपैरिजन में जो प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो रहा है अगर वो लेस रिएक्टिव है तब तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, वो फिर से रिएक्शन नहीं करेगा। लेकिन अगर जो बनने वाला प्रोडक्ट है वो रिएक्टिव है तब प्रॉब्लम है कि वो स्टार्टिंग मटेरियल तो रिएक्ट कर ही रहा था रिएजेंट के साथ में, अब प्रोडक्ट भी रिएक्ट करेगा रिएजेंट के साथ में, ठीक है। यहाँ पर मैंने एक एनालिसिस लिखा है इस कंपाउंड का। तो ये जो एक कंपाउंड है, एसिड है, ये आप इसको कह सकते हैं हाफ एस्टर कह सकते हैं, और COCl group की वजह से इसको हम एसिड भी कहेंगे, ठीक है ना। तो अब ये जो कंपाउंड है इसके अंदर अगर हमें disconnection करना है तो ये बॉन्ड यहाँ से ब्रेक हुआ होगा, ठीक है, तो ये तो अल्कोहल का फॉर्मेशन हो जाएगा और ये एसिड। तो अब आप यहाँ देख सकते हैं कि ये जो बना है ये एसिड है, कौन सा एसिड, क्लोराइड है। आप इसको यहाँ देखिए इस तरीके से ओपन करके Cl और ये Cl, ठीक है। तो इसमें दो रिएक्टिव साइट है, यहाँ पर एक रिएक्टिव साइट इस तरीके से रिएक्ट करके हमने क्या कर दी, ब्लॉक कर दी है। अब कोई और अगर हम रिएक्शन करवाना चाहेंगे तो ये वाली रिएक्टिव साइट है जो कि आगे फर्दर रिएक्शन कर देगी। तो ये जो कंपाउंड है ना, ये बहुत ही यूजफुल कंपाउंड है। ये अमीनो एसिड्स के साथ में रिएक्शन करवाई जाती है जिससे पेप्टाइड का फॉर्मेशन होता है। तो नेक्स्ट गाइडलाइन के अंदर हम इसको लेंगे, लेकिन अभी जो हम पढ़ रहे हैं वो ये पढ़ रहे हैं कि इस कंपाउंड का अगर हम एनालिसिस करें तो ये बॉन्ड ब्रेक हुआ, ये अल्कोहल बना और ये एसिड बना, ठीक है। तो बात यह है कि जब हम इसका synthesis देखेंगे तो देखिए synthesis में क्या होता है कि जब हम synthesis करेंगे तो हम ये ले लें, ठीक है, एक तो हमने ये ले लिया और ये रिएक्ट करेगा COCl2 के साथ में, जिससे हमारा टारगेट मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन हो जाएगा। और वो टारगेट मॉलिक्यूल हमारा क्या है, PHOCl, ये हमारा टारगेट मॉलिक्यूल है, ठीक है। तो बात यह है कि ये अल्कोहल है जो कि एसिड के साथ में रिएक्शन करेगा जिससे एस्टर का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे होता क्या है कि एज अ न्यूक्लियोफाइल बिहेव करता है, यहाँ पे अटैक करता है और यहाँ से ये Cl बाहर निकल जाता है। SN2AE mechanism follow होता है। तो जब ये रिएक्शन होती है तो ये एस्टर का फॉर्मेशन होता है। अब ये जो एस्टर बना है ये कंपैरेटिवली लेस रिएक्टिव होता है, ये लेस रिएक्टिव होता है, इसलिए ये फिर से इसके साथ में रिएक्शन नहीं करता। सेकेंड गाइडलाइन ये कहती है कि अगर इन दोनों के बीच में रिएक्शन हो तो ये जो बनने वाला प्रोडक्ट है अगर ये लेस रिएक्टिव होता है तो ये फिर से रिएक्शन इसके साथ में नहीं करता, तो ये अपना ठीक है, लेस रिएक्टिव है तो बस ये प्रोडक्ट बन गया। लेकिन अगर ये मोर रिएक्टिव हो तब हमारे लिए प्रॉब्लम होगी। उस कंडीशन में हमारे लिए गाइडलाइन थर्ड जो है वो इंपॉर्टेंट हो जाएगी। अभी हमने एक सिंपल केसेस लिए हैं। गाइडलाइन 1 के अंदर दो कंपाउंड थे जिनमें से मोर रिएक्टिव था वही पार्टिसिपेट कर रहा था।
दूसरी गाइडलाइन के अंदर होती है तो एक फंक्शनल ग्रुप जो है वो केवल एक ही बार रिएक्शन करता है, क्योंकि बनने वाला जो प्रोडक्ट है वो लेस रिएक्टिव है। ओके, तो इसका एनालिसिस हमने यहाँ पर कर लिया है। अब बात है कि मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि लेस रिएक्टिव क्यों है, क्योंकि यहाँ पर ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये इन्वॉल्व हो जाते हैं इस तरीके से रेजोनेंस के थ्रू, ये स्टेबलाइज हो जाता है, तो ये मोर रिएक्टिव साइट नहीं रहती है कंपैरेटिवली इसके। ठीक है, ये मोर रिएक्टिव साइट है। ये वाला कार्बन जो है मोर इलेक्ट्रोफिलिक है, जितना ज्यादा इलेक्ट्रोफिलिक होगा उतना ही ज्यादा रिएक्टिव होगा। बट यहाँ पर इन इलेक्ट्रॉन से यहाँ पर क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रोफिलिसिटी जो है वो कम हो जाएगी। जिस यहाँ पे जिस तरीके से अटैक कर रहा था यहाँ पे अटैक नहीं करेगा, क्योंकि अब ये लेस रिएक्टिव कंपाउंड बन गया है। ठीक है, तो ये हो गई आपकी गाइडलाइन सेकेंड। थर्ड गाइडलाइन हम लोग नेक्स्ट क्लास के अंदर पढ़ेंगे, बट आप लोगों को माइंड में रखना है कि जो हमारी ये क्लास है फर्स्ट गाइडलाइन और सेकंड गाइडलाइन, यहाँ पर हमने सिंपल केसेस देखे थे, लेकिन अगर अनफेवरेबल केसेस आ जाएं जो कि थोड़ा डिफरेंट है, ठीक है ना, तो उस कंडीशन में हम क्या करेंगे, तब हमारी गाइडलाइन थर्ड हमारे काम आएगी, वो अपन नेक्स्ट क्लास के अंदर डिस्कस करेंगे। Okay, thank you.